शिक्षण क्या है, तो इसको समझने के लिए थोड़े कुछ एक दो उदाहरण लेते हैं अवनिका और समझने की कोशिश करते हैं। अब जैसे इस उदाहरण में देखिए कि भाई चार परिस्थितियां हैं जिसमें कुछ हो रहा है। एक एक परिस्थिति में एक लड़की है मीना, जो जिसके पिताजी पौधों में पानी देख रही हैं दे रहे हैं और वो उनको देख रही है। देख के आप कह सकते हैं कि वो भी पानी डालना सीख रही है। उसी तरह से दूसरे में मीना जो है वो मदारी बंदर नचा रहा है सड़क के किनारे और उसको देख रही है, आनंद भी ले रही है, हो सकता है वो भी सीख रही हो, अगली बार वो भी बंदर को नचा ले। तीसरे में मीना की माँ चित्र भी बना रही है और मीना को रुक रुक के एक एक बात की देखो अब मैंने ये गोला बनाया, अब इसको ऐसे किया, अब इसको यूं घुमा दिया, ऐसे करके विस्तार से बता भी रही है और चित्र भी बना रही है और मीना उनको देख रही है करते हुए। और चौथे में मीना का बड़ा भाई ए बी सी डी याद कर रहा है और मीना भी सुन रही है, वहीं बैठी हुई छोटी बच्ची है तो वो बार बार दोहरा रही है। सब में सीखना हो रहा है, इस पे कोई विवाद नहीं। ये बात तो सही है कि चाहे वो ए का केस हो या बी सी डी का हो, सारे में कुछ ना कुछ सीखने की परिस्थिति तो है, लेकिन हर सीखने की या हाँ जी, तो हर सीखने की परिस्थिति में शिक्षण हो ये जरूरी नहीं है।
जी। जी। पर आपका सवाल तो शिक्षण से रिलेटेड था।
शिक्षण जहां हो रहा है वहां आप देखेंगे कि मीना की मां चित्र नहीं बना रही है, सिर्फ चित्र बनाने के साथ साथ मीना को एक एक बात बता भी रही है, ये इंपॉर्टेंट है।
जी।
बाकी के तीन में जो भी काम कर रहा है वो काम कर रहा है, लेकिन किसी को कुछ बता नहीं रहा है। चाहे वो पिताजी का पानी देना हो, चाहे मदारी का बंदर नचाना हो, या मीना के भाई का ए बी सी डी बोलना हो, उसको देख के या सुन के कोई और सीख ले जरूर हो सकता है, लेकिन वो जो कर रहा है व्यक्ति उसका कोई ऐसा उद्देश्य नहीं है कि वो दूसरे को बताए, वो तो अपना काम कर रहा है। तो देखिए शिक्षण में ये बहुत महत्वपूर्ण होता है अवनिका कि जो भी व्यक्ति शिक्षण कर रहा है उसका इरादा, उसका उद्देश्य होना चाहिए, इंटेंशन होना चाहिए सिखाने का।
जी। अगर उद्देश्य नहीं है किसी भी प्रक्रिया का तो बच्चा सीख सकता है, बट ये जरूरी नहीं है कि शिक्षण हो रहा हो।
जी, क्योंकि शिक्षण के अलावा सीखना तो जीवन भर होता रहता है। हम सड़क पे चलते चलते भी बहुत सारी चीजें सीख जाते हैं, बाजार में घूमते घूमते भी बहुत सारी चीजें सीख जाते हैं, लेकिन वो शिक्षण नहीं। एक एक कई, कई बार हंसी आती है मुझे एक इस उदाहरण पे जिसका मैं इस्तेमाल करता हूँ कि मैं सड़क पे चल रहा था और मैं मोबाइल देख रहा था, मेरा पाँव एक पत्थर में लग गया और उससे मैंने सीखा सीखा ये कि सड़क पे चलते हुए सड़क पे ध्यान रखना चाहिए, मोबाइल पे नहीं।
जी, तो अगर जैसे मैं अपने अ, हाँ, मैं भी।
तो क्या ये पत्थर मेरा शिक्षक है? कतई नहीं।
<laughs> नहीं।
मैंने सीखा जरूर, लेकिन पत्थर वहां पड़ा था इस इरादे से नहीं, पत्थर वहां पड़ा था कि वो मुझे कुछ सिखाएगा।
जी। जी।
जी अवनिका।